हाय गाइस, स्वागत करती हूँ मैं आपको अपने चैनल Naturence Beauty World पे। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको लाबेली की चॉकलेट वैक्स दिखाऊंगी। सबसे पहले वैक्स करने से पहले हम हाथों पे पाउडर लगाएंगे ताकि हमारे हाथों पे पसीना ना रहे। और आप देख सकते हो ये चॉकलेट वैक्स कितनी डार्क है, लाबेली की है ये dark chocolate wax. Steamer heater में थोड़ा सा गर्म कर लेंगे वैक्स को इस तरीके से। और सबसे पहले ऊपर से नीचे की तरफ लेंगे, बालों की डायरेक्शन देख के लगाएंगे। आप पहले बालों को चेक कर लेंगे कि बाल हमारे किस डायरेक्शन में है और बिल्कुल भी ज़्यादा वैक्स नहीं लगनी चाहिए, एकदम अच्छे से क्लीन करेंगे नाइफ़ को और उसके बाद लगाएंगे थोड़ी थोड़ी लेके। पट्टी लगाने पर अच्छे से रब करेंगे और उल्टी तरफ खींचेंगे। नीचे की तरफ वैक्स लगाएंगे तो आप ऊपर की तरफ खींचेंगे पट्टी को, इस तरीके से करेंगे। आप चाहेंगे तो नीचे से हाथ, पहले नीचे से हाथ को शुरू कर लेंगे और आप चाहेंगे तो ऊपर से शुरू कर लेंगे। यह आप पे डिपेंड करता है कि आपको कहाँ से शुरू करनी है। इस तरीके से बस बालों की डायरेक्शन को देखते हुए ही चलेंगे। ये वैक, ये वैक्स जो है ये गर्मी के टाइम जैसे पसीना हो रहा होता है बहुत ज़्यादा और आपसे होती नहीं है, कई बार पानी छोड़ देती है वैक्स, तो उस पर भी आप कर सकते हो। ये पसीने में भी बहुत अच्छी हो जाती है, बहुत अच्छी है वैक्स। जैसे आपके पास एसी नहीं है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। और इससे अगले दिन देखोगे हाथों में बहुत सॉफ्टनेस आ जाती है, जैसे चॉकलेट में होती है उस टाइप की, और ग्रोथ भी आपकी थोड़े से लॉन्ग टाइम तक आती है। बट जिनको टैनिंग की प्रॉब्लम है तो वो रीका वैक्स या वाइट चॉकलेट करवा सकते हैं टैनिंग के लिए। इसके साथ साथ मैं आपको अंडर आर्म्स भी करना दिखाऊंगी किस तरीके से करेंगे। और ये आप देख रहे हो कि डायरेक्शन, आप यहाँ पर आएंगे तो इस तरीके से ही लगाएंगे और अपने हाथ को अच्छे से स्किन को नीचे से पकड़ के रखेंगे, लूज़ नहीं रखेंगे, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आप पट्टी खींच रहे होते हैं तो, अ, हाथ स्किन लूज़ होती है तो उससे दाने हो जाते हैं। तो हाथ को अच्छे से पकड़ के खींचेंगे, उसके बाद ही करेंगे। इस तरीके से हाथ को नीचे से पकड़ेंगे और तब खींचेंगे। और बाई चांस गर्मी के टाइम आपको गर्मी हो या सर्दियों किसी चीज़ की प्रॉब्लम होती है कि मेरे दाने हो रहे हैं वैक्सिंग कराने के बाद, तो आप एस्टेंजन यूज़ कर सकते हो या आप बर्फ़ यूज़ कर सकते हो। इससे आपके दाने बिल्कुल साथ के साथ कवर हो जाएंगे। लेकिन अब अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको वैक्स होने के बाद थोड़ी-थोड़ी खुजली हो रही है तो आपको फिर एलर्जिक गोली लेनी पड़ेगी। उस दौरान आप सिट्राजिन या एविल्स कोई भी ले सकते हो, हाफ गोली, तो उससे तुरंत ठीक हो जाती है। इस तरीके से कर सकते हो। और आप देख सकते हो यहाँ पर इनकी ग्रोथ तिरछी है तो इन्होंने तिरछी ही वैक्स लगाई है इस तरीके से।
तिरछी वैक्स लगाई है, आप इनकी ग्रोथ भी देख रहे थे कितनी ज़्यादा थी, और अब हाथ भी आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है एकदम क्लीन। यहाँ से भी बिल्कुल नीचे की तरफ चलेंगे एकदम सीधी सीधी, बट आप ग्रोथ करते हुए, ग्रोथ को देखते हुए ही चलेंगे, क्योंकि कई बार आप कहते हो कि मैडम बाल छोटे-छोटे रह जाते हैं और जल्दी निकल जाते हैं, तो उनका एक कारण यही होता है कि आपकी ग्रोथ बीच में टूट जाती है, क्योंकि आपने डायरेक्शन देख के नहीं लगाया होता है। अब कोहनी को हमने फोल्ड कर लिया, यहाँ पे मोड़ लिया है, तो यहाँ की डायरेक्शन आ जाएगी नीचे की तरफ। कोहनी के पास हम लगाएंगे नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ खींचेंगे इनको उल्टा। बस आप जहाँ भी कर रहे हो हाथ पे, बालों को देखते हुए ही वैक्स लगाएंगे और उसी डायरेक्शन में खींचेंगे। और कोहनी पे आपका टैनिंग एरिया होता है तो वहाँ पर दो बार लगा देंगे पट्टी। इस तरीके से आप देख रहे हो, डायरेक्शन के अकॉर्डिंग ही वैक्स करेंगे। और आप मेरी और ज़्यादा वीडियो की वैक्स की वीडियो देखना चाहते हैं, underarms wax की हैं, नॉर्मल वैक्स की हैं, कटोरी वैक्स की हैं, तो आप वो भी चेक कर सकते हैं। और मेरी थर्टी फाइव हेयर कट की वीडियो है, आप वो भी चेक कर सकते हैं। आप देखेंगे कि जब यहाँ टैनिंग होती है हमारी सर्दियों में इस जगह पर, तो आप फिंगर पे देखेंगे और अच्छे से इसे हाथ को यहाँ से रब करेंगे, क्योंकि कई बार हम काम करते हैं सर्दियों में तो थोड़ा सा टैनिंग हो जाती है, ब्लैकनेस आ जाती है हाथों पे। तो उस पर क्या करेंगे आप अच्छे से पहले ये आप देखेंगे फिंगर पे इस तरीके से आप देख रहे हो इनकी फिंगर, यहाँ पर अच्छे से वैक्स लगाएंगे पहले। और वैक्स लगाने के बाद क्या करेंगे आप पट्टी लगाएंगे और उसके बाद अच्छे से पट्टी को रब करेंगे। ऐसा नहीं है कि आप पट्टी लगाएं और एकदम खींच दें तो अच्छे से हटेगी नहीं। आप ये देख रहे हो जहाँ पर इन्होंने वैक्स लगाई थी वहाँ से बिल्कुल रिमूव हो गई है, बट ये आप बीच में देख रहे होंगे कि थोड़ा सा वह ब्लैक एरिया है, तो यहाँ पर दोबारा लगाएंगे और अभी देखेंगे बिल्कुल क्लीन पाएगा आपको। तो रब अच्छे से करेंगे बिल्कुल इस तरीके से और अब खींचेंगे। आप ये देख सकते हो एकदम क्लीन हो गया है इनका वो ब्लैक एरिया। तो आप इस तरीके से अच्छे से कर सकते हो। और उसके बाद आप अपनी वैक्स अच्छे से चेक करेंगे और डायरेक्शन देख कर ही करेंगे। आप इनकी फिंगर देख सकते हो जितना भी था। अब यहाँ पर आएंगे हम अंडरआर्म्स के पास, ऊपर का एरिया होता है कोहनी से ऊपर का, यहाँ से वैक्स हम ऊपर से नी-, नीचे से ऊपर की तरफ करेंगे और ऊपर से नीचे की तरफ खींचेंगे। हर जगह हमारी डायरेक्शन चेंज हो जाती है, जैसे हमारे बाल होते हैं उसी तरीके से हमें लगानी होती है। इसके साथ ही मैं आपको अंडरआर्म्स भी दिखाऊंगी इनका कि कैसे करना है। इस तरीके से करेंगे ये सारा। यहाँ पहले पाउडर लगाएंगे अंडरआर्म्स में अच्छे से ताकि आपका पसीना ना हो, और ज़्यादा लेंथ है आपके बालों की अंडरआर्म्स में तो हल्का सा कट कर लेंगे, बट ये इनकी नॉर्मल है तो। और आप डायरेक्शन देख रहे हो कि दो तरफ की है, ये थोड़े से बाल ऊपर की तरफ है और ये जहाँ लगाई है वैक्स ये नीचे की तरफ है, तो आप अलग-अलग डायरेक्शन में ही लगाएंगे और इन्हें हम दो बार करके खींचेंगे क्योंकि अलग डायरेक्शन है। पहले हम नीचे से ऊपर की तरफ खींचेंगे और अच्छे से रब करेंगे। अब ये वाली जो है हम इसे नीचे की तरफ खींचेंगे। आप देख सकते हो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। और आपको लगता है कि आपके अंडर आर्म्स में थोड़ी सी ब्लैकनेस है तो आप एक बार वैक्स को दोबारा से लगाएंगे इस तरीके से, अच्छे से एक बार दोबारा लगा लेंगे और फिर एकदम से क्लीन करेंगे इस तरीके से। और आपको टैनिंग हो रही है तो आप चाहते हो कि और अच्छे से क्लीन हो जाए तो आप रीका वैक्स या वाइट चॉकलेट wax यूज़ कर सकते हैं, वो टैनिंग के लिए बहुत अच्छी होती है। आप इनके दोनों हाथों में फ़र्क देख सकते हैं, ये हाथ किया हुआ है इनका और ये दूसरे हाथ पे आप इनकी ग्रोथ चेक देख सकते हैं, कितना ज़्यादा कितना अच्छा हो जाता है हमारा वैक्स होके। और चॉकलेट वैक्स बहुत स्मूथ रखती है हाथों को और ग्रोथ भी लॉन्ग टाइम तक रहती, थोड़ी देर में आती है। तो आपको भी मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you.